आज हम moderna HIV vaccine trial के बारे में बात करेंगे। आप इस वीडियो में क्या जानेंगे? मॉडर्ना एचआईवी क्लिनिकल ट्रायल की रूपरेखा, वैक्सीन कैसे काम करेगी, अभ्यास में क्या जांच होगा और यह वैक्सीन किन लोगों के लिए होगी, क्या यह एचआईवी पॉजिटिव लोगों के लिए होगी या एचआईवी नेगेटिव लोगों के लिए होगी या दोनों के लिए होगी। आज एचआईवी का पहला केस आया, उसके 40 साल हो चुके हैं, लेकिन आज भी हमारे पास उसका कोई क्योर यानी कि मिटा सके ऐसा कोई इलाज नहीं है। आज हम सिर्फ दवाई के साथ एक बेहतर और अच्छी ज़िंदगी जी सकते हैं, लेकिन उसके लिए हमें हमेशा के लिए दवाई खाना ज़रूरी है। अब तक 30 से भी ज़्यादा वैक्सीन बनाने की कोशिश हो चुकी है, लेकिन उनमें से एक भी बार हमें वैक्सीन नहीं मिली है। आज हम बात करेंगे अमेरिकी बायोटेक्नोलॉजी कंपनी मॉडर्ना द्वारा ट्रायल का जो शुरुआत की जा रही है एचआईवी वैक्सीन के बारे में। मॉडर्ना वैक्सीन, मॉडर्ना कंपनी जो वैक्सीन बनाने की जो कोशिश कर रही है, वो जो टेक्नोलॉजी है वह है mRNA बेस्ड वैक्सीन, यानी कि इस वैक्सीन में एचआईवी का पूरा वायरस का इस्तेमाल बनाने के लिए एचआईवी का पूरा वायरस का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, लेकिन जो एक जीने उसका जीन है, रंगसूत्र है, जीनेटिक्स है, उसी का इस्तेमाल करके एचआईवी वैक्सीन्स बनाने की कोशिश की जा रही है। पहले वैक्सीन बनाने के लिए वायरस का इस्तेमाल किया जा रहा था, लेकिन इसमें कोई वायरस, पूरा वायरस का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा और ना ही कोई जिंदा वायरस का इस्तेमाल होगा। बाकी टेक्नोलॉजी के कंपैरिजन में, तुलना में, इस वैक्सीन को बनाने में आसानी से बना सकते हैं। mRNA बेस्ड जो वैक्सीन है उसको हम उसका प्रोडक्शंस कुछ समय में काफ़ी मात्रा में कर सकते हैं, यानी कि तेज़ी से डेवलप भी किया जा सकता है।
जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन जो फाइजर और मॉडर्ना कंपनी द्वारा जो बनाया गया था, उसमें यही टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हुआ था और उस टेक्नोलॉजी का नाम है M R N A based vaccine. तो इसी कारण भी काफ़ी उम्मीद है कि इस एच I V vaccine बनाने में सफलता मिले, क्योंकि कोविड की वैक्सीन बनाने में इसी टेक्नोलॉजी से सफलता मिली है और उसी टेक्नोलॉजी से हम काफ़ी सीखे भी हैं। तो हम आशा करते हैं कि जो मॉडर्ना द्वारा ये M R N A based H I V का वैक्सीन बनाने का काम इसी महीने से शुरू हो रहा है, उसमें सफलता मिले। इस वैक्सीन को बनाने के लिए जो फंडिंग है वो Bill and Melinda Gates Foundation द्वारा की जा रही है। ये अभ्यास अमेरिका में होने जा रहा है, जिसमें 56 स्वस्थ लोग, यानी कि जिसको एचआईवी नहीं है, वो लोग अभ्यास में भाग लेंगे। उसकी उम्र 18 से लेकर 56 साल तक रहेगी और उसको एचआईवी होने का जोखिम आम लोगों की कंपैरिजन में कम होगा। और इस ट्रायल में कुल एक से दो डोज दिए जा सकते हैं। अब हम जान लेते हैं कि एचआईवी वैक्सीन के कितने प्रकार होते हैं। जो भी संशोधन हो रहा है उसमें दो कैटेगरी है। एक है एचआईवी प्रिवेंटिव वैक्सीन, यानी कि जो लोगों को एचआईवी नहीं है उनको रोक, बीमारी को रोकने के लिए जो वैक्सीन का इस्तेमाल होगा तो उसको बोलेंगे एचआईवी प्रिवेंटिव वैक्सीन। और दूसरा ऑप्शन होता है एचआईवी थेरापेटिक वैक्सीन्स, यानी कि जो लोगों को एचआईवी की बीमारी है और उसको बीमारी को ठीक करने के लिए जिस वैक्सीन का इस्तेमाल होगा उसको बोलेंगे एचआईवी थेरापेटिक वैक्सीन। यहाँ पर जो वैक्सीन का नाम दिया जाएगा उस वैक्सीन का नाम है mRNA 1644। इसी वैक्सीन का क्लिनिकल ट्रायल का पहला चरण होगा, अगस्त सितंबर, अगस्त या सितंबर 2021 में चालू होगा। सामान्य तौर पर एचआईवी का वायरस हमारी बॉडी में एंटर होकर हमारे शरीर के टी सेल्स यानी कि सी डी फोर सेल्स या तो सी डी फोर कोश, जो रोग प्रतिकारक शक्ति के जो कोश है, उस पर हमला करता है। वो हमारे सी डी फोर सेल्स के अंदर जाता है, वो अपनी तादाद बढ़ाता है और बाद में हमारे सी डी फोर सेल्स को तोड़कर जो उसके बच्चे काफ़ी ज़्यादा संख्या में बच्चे पैदा हुए होंगे वो वापस खून के मिलेंगे, खून में मिलेंगे और वापस वो दूसरे सी डी फोर को हमला करेंगे और उसको वापस तोड़ेंगे। तो यह चक्र हमेशा चालू रहता है और उसी के कारण हमारा हमारे शरीर में वायरस की संख्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जाती है और सी डी फोर की संख्या दिन प्रतिदिन कम होती जाती है यदि हम इलाज नहीं कराते हैं तो। अब यह वैक्सीन कैसे काम करेगी? यह वैक्सीन हमारे शरीर के जो इम्यूनिटी सिस्टम के बीटा सेल्स है उस पर स्टिमुलेशन करेगी और ये beta cells broadly neutralising antibody बनाएंगे। अब हम ये समझते हैं कि ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी का क्या मतलब होता है। जब पहले के समय में वैक्सीन बनाने का प्रयत्न कर रहे थे तब कुछ एक ही वायरस के सामने काम करे ऐसा एंटीबॉडी बनाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन बाद में मालूम पड़ा कि दुनिया में तो हज़ारों किस्म के एचआईवी के छोटे-छोटे अलग प्रकार हैं, तो उसमें स्ट्रेन स्पेसिफिक एंटीबॉडी काम नहीं करेगा। मतलब कि वो उसी किस्म के वायरस को तो काम करेगा, लेकिन कोई दूसरी स्ट्रेन का वायरस होगा तो उस पर काम नहीं करेगा। इसीलिए साइंटिस्ट अब ऐसा एंटीबॉडी बनाने के लिए प्रयत्न कर रहे हैं जिसका नाम दिया है, मतलब कि एक ऐसा एंटीबॉडी जो सिर्फ कोई एक ही किस्म के एचआईवी के वायरस पर काम ना करे, लेकिन बहुत सारे किस्म के एचआईवी के वायरस पर काम कर सके और जिसको नाम दिया जाएगा ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी। अब इस पहली जो फेज वन क्लिनिकल ट्रायल है इसमें क्या जांच करेंगे कि यह वैक्सीन कितनी सुरक्षित है, यह वैक्सीन की साइड इफेक्ट कम से कम है कि नहीं, और यह वैक्सीन के द्वारा पर्याप्त मात्रा में एंटीबॉडी, ब्रॉडली न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी बन रहे कि नहीं कि जो एचआईवी के वायरस को रोकने के लिए सक्षम हो। अब जो ये ट्रायल है उसका रिजल्ट साल 2023 में आएगा। कितना अहम है यह ट्रायल? अब तक 30 से भी ज़्यादा एचआईवी वैक्सीन के ट्रायल हो चुके हैं, लेकिन जिसमें से सिर्फ दो वैक्सीन के ट्रायल ही फेज वन और टू को पार कर कर फेज थ्री के ट्रायल तक पहुंचे। बाकी के 28 वैक्सीन के ट्रायल या तो फेज वन में ही बंद कर दिए जाए गए या तो फेज टू में ही बंद करना पड़ा।
अब तक करीबन दस हज़ार से भी ज़्यादा वॉलेंटियर्स इन ट्रायल में भाग ले चुके हैं। ज़्यादातर ये ट्रायल अमेरिका और यूरोप में हुए हैं और सिर्फ कुछ ही ट्रायल्स अमेरिका और यूरोप के अलावा कहीं और हुए हैं। अब फेज थ्री के ट्रायल तक जो दो ट्रायल पहुंचे हैं उसके बारे में बात करते हैं। दो वैक्सीन ट्रायल्स फेज थ्री तक पहुंचे थे। जो पहली ट्रायल जो पहुंची थी फेज थ्री तक वो 1998 में चालू किया गया था अमेरिका में, जिसमें 5400 वॉलंटियर्स ने भाग लिया था। और जो दूसरा ट्रायल फेज थ्री तक पहुंचा था वो थाईलैंड में चालू किया गया था 1999 में। यह दोनों ट्रायल के नतीजे 2003 में आए थे, लेकिन ये दोनों ट्रायल के नतीजे असफलता मिली थी और उसको आगे नहीं बढ़ाया था और उस ट्रायल को वहाँ पर ही बाद में रोकना पड़ा था। तो यह जो मॉडर्ना एच I V vaccine है वह बीमारी को रोकने के लिए काम करेगी, यानी कि जिन लोगों को एचआईवी नहीं है उन लोगों के लिए इस्तेमाल की जाएगी, जिसको हम एचआईवी प्रिवेंटिव वैक्सीन बोलेंगे। मैं doctor Ketan Ranpariya, HIV AIDS specialist. यदि आप मेरे से ऑनलाइन कंसल्टेशन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर संपर्क कर सकते हो व्हाट्सएप के मैसेज के थ्रू। और अंत में चेतावनी, यहाँ पर की गई हर बातें एक आम जानकारी के लिए है। समय के साथ विज्ञान बदल सकता है। किसी भी जानकारी को अपने जीवन में लागू करने से पहले H I V AIDS specialist doctor से व्यक्तिगत रूप से राय लेना अत्यंत आवश्यक है। हम हर शनिवार और रविवार दोपहर को एक बजे नया वीडियो के साथ आते हैं। Thank you. हम फिर मिलेंगे।